नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई तीन साहित्यशास्त्र पढ़ रहे थे और इसमें हमने लगभग अपने 12 चैप्टर इससे पहले कंप्लीट कर लिए हैं, जिसमें हमने एक आपका मॉक टेस्ट भी रखा था, जिसमें हमने 15 प्रश्नों को discuss किया था विस्तारपूर्वक। आज हम 16 से 30 जो प्रश्न हैं आपके साहित्यशास्त्र के अंतर्गत जो भारतीय काव्यशास्त्र में आता है, चाहे आप इसको संस्कृत काव्यशास्त्र में ले सकते हैं, इसमें हमने जो संस्कृत के प्रमुख आचार्य हुए हैं और इसके अलावा काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन, काव्य लक्षण और आपका रस संप्रदाय, साथ ही साथ आपका अलंकार संप्रदाय हमने उसमें निहित कर लिया था और उसी से रिलेटेड हमारी जो भी ये प्रश्नोत्तरियां हम कर रहे हैं वो रख रहे हैं। इसका सेकंड पार्ट है, देखिए इसमें 16 से 30 प्रश्न हमने रख दिए हैं। अगर आपने अभी तक साहित्यशास्त्र से रिलेटेड हमारे लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप एक बार उनको देखिए, एनालाइज कीजिए कि उसमें कुछ चीज़ें आपको ऐसी इंपॉर्टेंट मिलेंगी जो आपके लिए यूजीसी नेट हिंदी की परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होने वाली हैं। तो आज हम ये जो दूसरी प्रश्नोत्तरी इसमें कर रहे हैं, इसको शुरुआत करने से पहले एक और महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि अगर आप चाहते हैं कि टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ें और वहाँ पर भी बहुत सारे मॉक टेस्ट और बहुत सारे इस तरीके के क्विज़ हम करवाते रहते हैं, तो आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर एक। तो भरत मुनि के रस सूत्र में किसका उल्लेख नहीं है? एक चीज़ तो आपको हमेशा ही याद रखनी पड़ेगी कि यदि आप संस्कृत काव्यशास्त्र या आपका ये साहित्यशास्त्र पढ़ रहे हैं तो आपको जो भरत मुनि है उसका जो रस निष्पत्ति का जो सिद्धांत है वो आपको याद रखना ही पड़ेगा, है ना, कि वो सूत्र जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। उसी की व्याख्या आगे व्याख्याकारों ने की है, है ना, उसमें जो निष्पत्ति और संयोग शब्द आए हैं। यहाँ पर प्रश्न क्या पूछा गया है, देखिए यहाँ पर मेनली ये प्रश्न पूछा गया है कि रससूत्र में किसका उल्लेख नहीं है, विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भाव और स्थायी भाव। तो अगर आपको वो सूत्र याद होता तो इसका उत्तर उसी में बिल्कुल इजी और सिंपल वे में बता दिया जाना था। ठीक है, तो देखिए वो पूरा क्या है, विभावानुभाव, व्यभिचारी भाव, संयोगादृश निष्पत्ति। ठीक है, तो ये वाली लाइन आपने याद रख लेनी है। इसमें देखिए विभावानुभाव, तो विभाव भी है अनुभाव भी है। ठीक है, विभावानुभाव व्यभिचारी, तो व्यभिचारी भी आ गया इसमें। ठीक है, विभावानुभाव व्यभिचारी भाव संयोगादृश निष्पत्ति, संयोगादृश निष्पत्ति, संयोग से क्या बनता है, निष्पत्ति होती है किसकी, रस की। ठीक है, तो ये चीज़ किसने मानी है? ये भरत मुनि ने मानी है। तो देखिए ये तीन चीज़ें इसमें हैं, स्थायी भाव की उन्होंने नहीं माना है। तो किसका उल्लेख नहीं मिलता हमें उसमें रस सूत्र में? तो वो है आपका स्थायी भाव, ये इसमें नहीं होगा। विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होगा। तो देखिए जब भी आप यूजीसी नेट की तैयारियां कर रहे हों तो बिल्कुल समझ के पढ़ें, जो जो चीज़ें आपके पास हैं उनको व्यवस्थित तरीके से रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए वो चीज़ें होने वाली है। तो मेरा यही आपके लिए सजेशन रहेगा कि जब भी आप किसी भी टॉपिक को पढ़ते हैं तो उसको शुरुआत से पढ़िए और बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से जब आप पढ़ेंगे तो आपको याद करने में ज़्यादा कठिनाई नहीं होती है। ऐसा नहीं है कि आज आपने एक चीज़ पकड़ ली फिर उसको छोड़ के फिर आप दो कदम और आगे बढ़ गए या उससे भी तीन कदम लेने की स्टेप एक साथ लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको स्टेप बाय स्टेप चलना है, एक के बाद दूसरा ही कदम लेना है, डायरेक्ट तीसरे पे नहीं जाना है। मेरा कहने का मतलब सिंपल सा इतना ही था। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न नंबर दो है, देखिए काव्यम तु जायते जातु कस्यचित प्रतिभावतः पंक्ति किसकी है? ठीक है, देखिए ये वाली पंक्ति किस संदर्भ में है, एक चीज़ तो ये होनी चाहिए, ये है आपके काव्य हेतुओं के संदर्भ में। देखिए काव्य हेतु के संदर्भ में ये पंक्ति किसने कही है ये पूछा गया है। काव्यम तु जायते जातु कस्यचित प्रतिभावतः, तो काव्य हेतु के संदर्भ में ये वाली पंक्ति किसकी है? देखिए ये है भामह की। ठीक है, तो इसका अर्थ क्या हुआ देखिए कि किसी किसी प्रतिभाशाली में ही काव्य कभी-कभी स्फुरित होता है। ठीक है, कि हर कोई व्यक्ति क्या है, साहित्य की रचना नहीं कर सकता है ना, काव्य नहीं लिख सकता। ये कौन मानते हैं? ये आचार्य भामह मानते हैं। भामह का क्या समय था? छठवीं शती था। इनकी जो प्रसिद्ध रचना है कौन सी है? काव्य अलंकार इनकी रचना का नाम है। ठीक है, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, काव्य हेतुओं के संदर्भ में इन्होंने कही है देखिए। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर एक भामह। तो इस तरीके की पंक्ति आपको यूजीसी नेट की परीक्षा में दे दी जाती है, उसको आपने कई बार ये मिलान के लिए पूछी जाएगी, कई बार सिंपल सीधा ही प्रश्न पूछा जाएगा जैसे यहाँ पर रखा गया है, तो आपने इसको ठीक करना है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तीन है, रस अखंड है, रस स्वप्रकाश है, रस वेदांतर स्पर्श शून्य है, यह कथन किसके हैं? तो ये दो तीन आप देख रहे हैं कि चीज़ें इसमें कही हुई हैं, क्या क्या है। पहले तो बोला कि रस अखंड है, फिर बोला स्वप्रकाश है, फिर बोला स्ववेदांतर स्पर्श शून्य है। तो अगर आपके पास दृष्टि की जो बुक है देखिए यूजीसी नेट के लिए उन्होंने गाइड निकाली है, ठीक है, हालांकि अच्छी पुस्तक है लेकिन उसमें इसका उत्तर शायद थोड़ा सा अलग दिया हुआ है, तो इसको आपने एक बार वहाँ पर देख लेना, वहाँ पर प्रीवियस ईयर के पेपर जो हैं वहाँ पर आप देखेंगे कि इसको थोड़ा सा अलग करके पूछा गया है, यहाँ मैंने आपको इसको थोड़ा अलग करके पूछा गया है। तो वहाँ पर ये पूछा गया था कि रस अखंड है, रस स्वप्रकाश है, रस वेदांतर है, और एक विकल्प और दिया था कि पूछा गया था कि इनमें से किसका एक कवि का नाम दिया है, जो यहाँ पर चार अभी भी हैं भी, इनको हम discuss भी करेंगे कि उनका ये कथन नहीं है। तो उसमें शायद वो चौथा जो विकल्प है वो वहाँ यहाँ पर नहीं रखा है मैंने, तो उसको उन्होंने माना था कि ये इन्होंने कहा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेते हैं इसका उत्तर, फिर वो आप एक बार उसको जरूर देखिएगा। तो देखिए, रस अखंड है, रस स्वप्रकाश है, रस वेदांतर स्पर्श शून्य है। तो इसका जो सही उत्तर है, देखिए सबसे पहले ये कथन किसने कहे हैं, ये कहे हैं विश्वनाथ जी ने, ठीक है। तो, तो विश्वनाथ जी की प्रसिद्ध रचना कौन सी है ये आपको मालूम होना चाहिए। अगर आपको नहीं मालूम है तो आप प्रीवियस, प्रीवियस में जो हमारी पहले लेक्चर्स या वीडियोस हो चुकी हैं उनको आप देखिए, वहाँ पर हमने इनकी रचनाओं, इनके समय के बारे में लिख दिया हुआ है, बता दिया हुआ है आपको, ठीक है। तो ये चीज़ है देखिए कि विश्वनाथ ने क्या कहा, रस अखंड है, रस स्वप्रकाश है। तो ये तो आप जानते ही हैं कि अखंड और स्वप्रकाश क्या चीज़ें हैं, तो इनको मैं समझता हूँ आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि अखंड है मतलब वो अखंड है, उसके टुकड़े नहीं हो सकते। लेकिन यहाँ पर समझने की बात यह है कि रस वेदांत स्पर्श शून्य से ये क्या समझते हैं। अगर हम साहित्य दर्पण की बात करें जो विश्वनाथ की प्रसिद्ध रचना है, देखिए इसमें इन्होंने क्या कहा है कि जो तीसरा परिच्छेद है देखिए इसमें, है ना, उसमें इन्होंने कहा है रस स्वरूप के संबंध में देखिए, या रस के लक्षण के संदर्भ में इन्होंने ये चीज़ कही है कि सत्वोद्रेकदा सत्वोद्रेकाद खंड स्वप्रकाशानंद चिन्मय वेद्यांतर स्पर्श शून्य ब्रह्मास्वाद सहोदर, ठीक है। तो ये चीज़ इन्होंने कही है। देखिए उनके कहने का मतलब क्या है कि रस का साक्षात्कार सत्वगुण के सुंदर स्वच्छ आलोक में होता है, ठीक है। और रस अखंड या फिर आपको कह सकते हैं कि अद्वितीय है, है ना, स्वप्रकाश है, आनंदमय, चिन्मय या चमत्कार युक्त जिसको कहते हैं, वेदांत स्पर्श शून्य और ब्रह्मस्वाद सहोदर होता है। तो ये इनका जो एक उल्लेख इन्होंने इस प्रकार से किया है काव्य लक्षण का, जिसमें देखिए कौन कौन सी चीज़ें आ गई, अखंडता भी आ गई, स्वप्रकाश भी आ गई और वेदांत स्पर्श शून्य भी आ गई। तो देखिए वेदांत स्पर्श शून्य का अभिप्राय है कि आपका जो रस है साक्षात्कार के समय दूसरे वैद्य विषयों का स्पर्श तक नहीं होता, अर्थात वह रस आस्वाद में पूर्णतः तल्लीन या फिर एकाग्र रहता है। तो ये तीन चीज़ें किसने कही हैं? ये चीज़ें कही हैं विश्वनाथ ने अपने जो इनकी प्रसिद्ध रचना है साहित्य दर्पण के द्वितीय सॉरी तृतीय परिच्छेद में। ये चीज़ है किसके संबंध में? विश्वनाथ के संबंध में। क्लियर है? तो दृष्टि में इसका जो दृष्टि की पुस्तक है उसमें थोड़ा सा अलग हो सकता है इसका उत्तर, आप एक बार ज़रूर उसको देखिएगा। हालांकि अभी मुझे एग्जैक्ट अभी समझ नहीं आ रहा है कि वहाँ पर कौन सी चीज़ जो है वो कही गई है, हालांकि ये तीन चीज़ें ही उसमें शामिल हैं। तो ये था प्रश्न नंबर तीन। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या चार। रस न तो उत्पन्न होता है और न ही अनुमेय, वह सिर्फ व्यक्त होता है, यह कथन किसका है? तो देखिए सबसे पहला ही प्रश्न हमने पढ़ा था कि आपका जो रस निष्पत्ति के संदर्भ में जो रस सूत्र में उन्होंने रस निष्पत्ति की बात कही है भरत मुनि ने, उसकी आगे अलग-अलग विद्वानों ने व्याख्या की है, ठीक है। तो यहाँ पर उसी व्याख्या को सरल तरीके से हिंदी में लिखा गया है। देखिए रस न तो उत्पन्न होता है और न ही अनुमेय है, वह सिर्फ व्यक्त होता है, यह कथन किसने कहा है? तो देखिए सिंपल और समझ के अगर आप इसका उत्तर देंगे तो बहुत साधारण सा है कि ये बात कही थी अभिनव गुप्त ने, ठीक है।
तो अभिनव गुप्त ने क्या कहा था, इसको देखिए, उन्होंने कहा था अभिव्यक्तिवाद। तो अभिव्यक्तिवाद दिया था, तो इसका क्या होगा विकल्प नंबर ये देखिए व्यक्त लिखा है ना, तो यहाँ से ही आपने रखना था, अभिव्यक्तिवाद था इनका, ठीक है। तो इन्होंने अगर उत्पन्न होने की बात करें तो वो किसका था, है ना, ये था भट्ट लोल्लट का, ठीक है। फिर अनुमेय या अनुमितिवाद जिसको कहते हैं, ये किसका था, शंकुक का था। यहाँ पर व्यक्त पूछा गया है तो ये किसका है, अभिनव गुप्त का, ठीक है, अभिव्यक्तिवाद। तो इन्होंने क्या माना कि जो रस है उसकी वो ना तो उत्पन्न होता है ना ही उसका अनुमान लगाया जा सकता है, वह सिर्फ व्यक्त होता है कि वाह भाई मज़ा आ गया, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो प्रमाणिक भी माना जाता है वो किसको माना जाता है, अभिनव गुप्त की जो व्याख्या है उसको ही माना जाता है रस निष्पत्ति के संदर्भ में, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर तीन इसका बिल्कुल ठीक उत्तर होगा। प्रश्न संख्या पाँच है देखिए, सरस्वती कंठाभरण किसकी रचना है। तो सिंपल सा प्रश्न है, साधारण सा प्रश्न कि सरस्वती कंठाभरण किसकी रचना है। तो देखिए विकल्प हैं क्षेमेंद्र, भोज, रुय्यक और विद्यानाथ। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर दो, भोज। तो भोज की रचना का नाम क्या है देखिए, सरस्वती कंठाभरण, ठीक है। तो भोज का समय कब था इसके बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। हालांकि ये ग्यारहवीं शती के आसपास थे, उत्तरार्ध पूर्वार्ध ये हम आगे जानेंगे क्योंकि भोजराज से संबंधित हो सकता है हमारे पास एक और दो प्रश्न और भी आगे हों, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें देखिए सरस्वती कंठाभरण इनकी एक रचना है, इसके अलावा इन्होंने श्रृंगार प्रकाश नाम से भी एक रचना रची है भोजराज ने, ठीक है। और सरस्वती कंठाभरण में देखिए इन्होंने कौन सी चीज़ इन्होंने बताई है, ये चीज़ ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके लिए कि इन्होंने इसमें विप्सा का उल्लेख किया है। तो जो विप्सा अलंकार है देखिए उसका इन्होंने उल्लेख किसमें किया है, सरस्वती कंठाभरण में किया है। और ये चीज़ कई बार परीक्षा में पूछी जा सकती है। और जो विप्सा का उल्लेख यहाँ पर देखिए किसके रूप में इन्होंने किया है, जो आपका द्विरुक्ति अनुप्रास के उपभेद के रूप में इन्होंने इसका उल्लेख किया हुआ है। एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, द्विरुक्ति अनुप्रास के उपभेद के रूप में, ठीक है। तो ये चीज़ आपने इसमें याद रखनी है, ठीक है, विप्सा का उल्लेख इसमें मिलता है। क्लियर है। तो ये था प्रश्न नंबर पाँच जो आपके भोज से रिलेटेड था, ग्यारहवीं शती के जो हैं। अब अगला जो प्रश्न है देखिए, ग्यारहवीं शती के आचार्य कौन हैं। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण यहाँ से इसलिए है क्योंकि आपने देखा होगा जितने भी आपके यूजीसी नेट हिंदी के पेपर हैं आपको काव्यशास्त्र से क्रम अनुसार जो प्रश्न है वो जरूर पूछा जाएगा, या तो आपको साहित्यकार हैं या फिर उनकी जो रचनाएं हैं उनके संबंध में पूछा जाता है। तो ग्यारहवीं शती के कौन कौन से हैं देखिए, इनमें से सबसे पहले देखिए महिम भट्ट, भोजराज, क्षेमेंद्र और मम्मट।
तो ये सब के सब क्या हैं, ग्यारहवीं शती के आचार्य हैं। ठीक है, अगर हम भोजराज की बात करें देखिए तो ये है पूर्वार्ध के, ठीक है, ग्यारहवीं शती का पूर्वार्ध माना जाता है इनका समय। ठीक है, अगर हम बात करें महिम भट्ट की तो ये है मध्य भाग के, ठीक है, मध्य में हुए। और क्षेमेंद्र और मम्मट क्या है आपके, उत्तरार्ध के हैं। ठीक है, तो ये अलग अलग नहीं है, ग्यारहवीं शती के ही सारे हैं। ठीक है, हो सकता है मध्यार्ध आपका पूर्वार्ध और उत्तरार्ध इस तरीके से पूछा जाए, लेकिन ग्यारहवीं शती के आचार्यों को आपने इस तरीके से याद रखना है, महिम भट्ट, भोजराज, क्षेमेंद्र और मम्मट। तो सबसे पहले इसमें भी अगर करना चाहें तो आप भोजराज को सबसे पहले ले लीजिए, ठीक है, पूर्वार्ध में हुए हैं, और महिम भट्ट मध्य मध्य भाग में हुए हैं ग्यारहवीं शती के। क्षेमेंद्र क्या हैं आपके, उत्तरार्ध के हैं, और मम्मट भी उत्तरार्ध के ही आपके आचार्य हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल प्रश्न था, लेकिन फिर भी आपको इस तरीके के प्रश्न कई बार कंफ्यूज कर देते हैं, तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना है। प्रश्न संख्या सात है, देखिए, अलंकार को वेद का सातवां अंग किसने माना है? तो ये भी हमने पहले, इससे पहले जब हम अलंकार संप्रदाय के ऊपर एक लेक्चर रखा था, इससे ठीक पहले वाला लेक्चर, तो उसमें हमने बहुत विस्तार से ये चीज़ें पढ़ ली थी, समझ ली थी कि अलंकार को वेद का सातवां अंग किसने माना है। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा राजशेखर। तो राजशेखर की जो प्रसिद्ध रचना कौन सी है देखिए, वह है आपकी काव्य मीमांसा। ठीक है, और राजशेखर का समय कब है ये भी आपको पता होना चाहिए, है ना। तो इनका जो समय है देखिए वो है दसवीं शती। तो राजशेखर ने जो इनका काव्य मीमांसा है देखिए उसमें इन्होंने क्या कहा है कि वेद का सातवां अंग क्या है, अलंकार है, और सातवां अंग मानकर उसे क्या माना है इन्होंने, वेदार्थ का उपकारक कहा है। किसको? अलंकार को, वेदार्थ का उपकारक। तो ये चीज़ याद रखना है, वेदार्थ का उपकारक। ठीक है, ये चीज़ आपने इसमें याद रख लेनी है कि इन्होंने पहले तो क्या कहा, वेद का सातवां अंग अलंकार है और वेदार्थ का उपकारक इसका भेद माना है। ठीक है, तो ये चीज़ किसने कही है, राजशेखर दसवीं शती के आचार्य ने काव्य मीमांसा में। अगला प्रश्न है देखिए, प्रश्न संख्या आठ, शांत और प्रयोन नामक नए रसों का उल्लेख किसने किया है? तो देखिए दो बातें इन्होंने कही हैं, शांत और प्रयोन नामक नए रसों का उल्लेख किसने किया है। तो देखिए सिंपल और साधारण चीज़ ये भी है, क्योंकि जब हम रस, लगभग हमने रस के ऊपर जो रस के भेद हैं, ठीक है, कि कौन कौन से रस होते हैं, ठीक है, तो उसके ऊपर हमने विस्तार एक विस्तार से एक लेक्चर बनाया है, जहां पर हमने आपके श्रृंगार रस से लेकर के शांत और वात्सल्य रस तक जो भी है वो सब हमने कंप्लीट पढ़े थे और अन्य रसों के बारे में भी हमने वहाँ पर जाना था। तो आप एक बार उस लेक्चर को भी ज़रूर देखिए, आपके सारे डाउट्स वहाँ से लगभग लगभग क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए शांत और प्रयोन नामक नए रसों की जो उल्लेखना की है वो किसने की है? ये की है रुद्रट ने, आचार्य रुद्रट। ठीक है, तो रुद्रट का समय कब था इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, नौवीं शती। और इनकी प्रसिद्ध रचना क्या है? काव्यालंकार। और काव्यालंकार के नाम से ही भामह ने भी रचना की हुई है। ठीक है, तो रुद्रट ने देखिए क्या माना है कि जो आपके दो नए रस इन्होंने माने हैं, कौन कौन से? एक तो आपका शांत रस हो गया, दूसरा आपका प्रयोन हो गया। ठीक है, इनका इन्होंने उल्लेख किया है। और शांत रस के लिए जो स्थायी भाव इन्होंने माना है वो माना इन्होंने सम्यक ज्ञान। ठीक है, तो इसको भी आपने याद रखना है कि आपका सम्यक ज्ञान इन्होंने क्या माना है, स्थायी भाव माना है। ठीक है, किसका? शांत रस का। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं रुद्रट के संबंध में, प्रयोन और शांत दो इन्होंने रसों का उल्लेख किया है। और भरत मुनि ने कितने रसों का उल्लेख किया है अपने नाट्यशास्त्र में? आठ रसों का उल्लेख किया है। अगला प्रश्न है देखिए, प्रश्न संख्या नौ, अलंकार निरूपक ग्रंथ कौन सा है? तो जब हम रीतिकाल के बारे में पढ़ रहे थे वहां पर हमने विस्तार से देखा था कौन सा अलंकार निरूपक है, कौन सा आपका काव्यांग निरूपक है, कौन से आपके जो दूसरे हैं जिसमें हमने रस निरूपक की बात कही थी, छंद निरूपक आपकी रचनाएं थी उनकी बात कही थी। तो सब की सब रीतिकालीन रचनाएं हैं। देखिए अगर हम बात करें अलंकार निरूपक की तो भाषाभूषण जसवंत सिंह की रचना है, अलंकार निरूपक ग्रंथ माना जाता है। ललित ललाम मतीराम की रचना है और यह भी क्या है, आपकी अलंकार निरूपक रचना मानी जाती है। अगला है शिवराज भूषण। तो शिवराज भूषण आप सब लोग जानते हैं कि किसकी रचना है, यह है आपके भूषण की रचना, रचना। ठीक है, और पद्माभरण किसकी है देखिए, यह है आपका पद्माकर की। ठीक है, तो ये सब के सब रचनाएं क्या हैं, अलंकार निरूपक ग्रंथ हैं। तो रीतिकालीन जो रचनाएं हैं वो इस तरीके से पूछी जा सकती हैं और पूछी गई हैं प्रीवियस ईयर पेपर में, तो इसलिए इनके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। कौन सा अलंकार निरूपक है, कौन सा छंद निरूपक है, कौन सा काव्यांग सर्वांग निरूपक है, है ना। तो ये प्रश्न बनने की संभावना रहती है। दोनों तरीके से काव्यशास्त्र से भी पूछा जा सकता है और रीतिकालीन कवियों या कविताओं में भी इसको लिया जा सकता है। अगला प्रश्न है देखिए, प्रश्न संख्या दस, इसमें ले कहते हैं कि प्लेटो, रस्किन और टॉलस्टॉय हैं। तो देखिए जब हम काव्य प्रयोजन के संबंध में पढ़ रहे थे, काव्य प्रयोजन के ऊपर भी हमारा पूरा का पूरा लेक्चर है, है ना। तो वहाँ पर हमने जो पाश्चात्य चिंतक थे देखिए उनको discuss किया था कि जो पाश्चात्य जो काव्यशास्त्र में आ, आते हैं देखिए उन्होंने कविता को अलग अलग तरीके से डिफाइन करने की कोशिश की है कि काव्य क्या है, उसका प्रयोजन क्या रहता है, क्यों उसको किया जाता है, लिखा जाता है। ठीक है, तो उसके अंतर्गत तीन श्रेणियों में विभाजित किया था, है ना। कौन कौन सी थी वो? एक थी लोकमंगलवादी, एक थी आपकी आनंदवादी, फिर तीसरी थी समन्वयवादी, है ना, या जिसको हम मध्य मार्गी भी कहते हैं। तो इन तीन भागों में या तीन वर्गों में विभाजित किया गया था आपके जो पाश्चात्य विचारक थे काव्य प्रयोजन के संदर्भ में। तो यहाँ पर पूछा गया है प्लेटो, रस्किन और टॉलस्टॉय क्या हैं। तो जो प्लेटो, रस्किन और टॉलस्टॉय रहे हैं देखिए ये रहे हैं आपके लोकमंगलवादी आचार्य। तो लोकमंगलवादी आचार्य सिर्फ ये तीन प्रसिद्ध माने जाते हैं, है ना, इन्हीं का जिक्र इसमें किया जाता है। ये मानते हैं कला किसके लिए है, जीवन के लिए मानते थे ये, ठीक है। तो इसलिए इनको क्या माना जाता है, लोकमंगलवादी माना जाता है। तो जो प्लेटो थे इन्होंने काव्य का जो चरम लक्ष्य किसको माना है, देखिए लोकमंगल को ही माना है, तो इसलिए इनको लोकमंगलवादी कहा जाता है, ठीक है। तो विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। अगर हम बात करें देखिए जो आपके आनंदवादी दृष्टिकोण के जो आचार्य हुए हैं आनंदवाद में, तो आनंदवाद में कौन कौन से आते हैं देखिए इसमें वो, और उनका जो मत है वो क्या चीज़ मानते हैं। इनका काव्य प्रयोजन किसके लिए है, कला कला के लिए ही मानी जाती है, या आनंदवाद को ये मान्यता देते हैं, ठीक है। और कुछ लोगों का मत है कि कला में क्या है, नैतिकता का विरोध नहीं है, किंतु नैतिकता के लिए क्या है, ये प्रासंगिक नहीं है, ठीक है। कला का जो ये मात्र प्रयोजन पाठक को आनंद प्रदान करना ही मानते हैं। तो ये कौन मानते हैं, ये मानते हैं आपके जो आनंदवादी रहे हैं। जबकि समन्वयवादी मतलब ये दोनों जो चीज़ें हैं आपकी देखिए उनको ये मान के चलते हैं कि आपके दोनों चीज़ें उसमें होनी चाहिए, आनंद के लिए भी और लोकमंगल के लिए भी, ठीक है। तो इन दोनों ने तारतम्य बिठाने की इसमें कोशिश की हुई है। तो और ये आपका जो समन्वयवादी दृष्टिकोण है देखिए इसमें आपके बहुत सारे जो चिंतक हैं, विचारक हैं, वो आ जाते हैं, जिसमें आपके अरस्तु हो गया, ड्राइडन हो गए, हॉरेस हो गया, है ना, विलियम वर्ड्सवर्थ इत्यादि इत्यादि। तो ये जो भी हैं ये सब के सब किसमें आते हैं, समन्वयवादी में आते हैं, जबकि निराशावादी यहाँ पर नहीं है, इसमें इन्होंने विभाजित नहीं किया है, ठीक है। तो आनंदवादी, लोकमंगलवादी और समन्वयवादी। तो प्लेटो, रस्किन और टॉलस्टॉय लोकमंगलवादी। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या ग्यारह क्या है देखिए, असत्य कथन बताइए। तो ऐसे प्रश्न भी यूजीसी नेट की परीक्षा में पूछे जाते हैं। यहाँ पर पूछा गया है कि गलत कथन कौन सा है। तो पहला है देखिए, काव्य प्रयोजन से तात्पर्य काव्य रचना के उद्देश्य से होता है। तो बिल्कुल सही बात है कि काव्य रचना का उद्देश्य से ही होता है काव्य प्रयोजन का अर्थ। तो काव्य प्रयोजन के संदर्भ में ही ये प्रश्न है। आगे भरत मुनि ने धर्म, यश, आयु का साधक, हितकारक आदि को काव्य का प्रयोजन माना है। तो ये भी क्या है, बिल्कुल सही चीज़ है, है ना। काव्य प्रयोजन का मुख्य उद्देश्य धर्म, अर्थ, काम व मोक्ष की प्राप्ति रहा है। तो ये भी सही है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, काव्य रचना में रचनाकार का कोई उद्देश्य निहित नहीं होता। तो ये अपने आप में क्या है, गलत है। तो असत्य कथन कौन सा है, विकल्प नंबर चार है, काव्य रचना में रचनाकार का कोई उद्देश्य निहित नहीं होता। तो ये बिल्कुल भी गलत बात है कि किसी न किसी उद्देश्य से रचना होती ही है, ठीक है। वही उद्देश्य क्या माना जाता है, उसका काव्य प्रयोजन माना जाता है। तभी तो हमने तीन भागों में बांटा, किसी ने बोला कि वो कला के लिए है, किसी ने बोला वो आनंद के लिए है, ठीक है, किसी ने बोला लोकमंगल के लिए है, ठीक है। तो जो रचनाकार है वो किसी न किसी उद्देश्य को लेकर ही काव्य की रचना करता है। तो विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या बारह है देखिए, असत्य कथन बताइए।
दोषों का विपर्याय ही गुण होते हैं, तो ये क्या है? ठीक है। दोषों का जो भी पर्याय माना जाता है उसको हम क्या कहते हैं? गुण कहते हैं कि दोषों को खत्म करना ही गुण है काव्य का। भरत मुनि ने अपने ग्रंथ में तीन काव्य गुणों की चर्चा की है, तो ये क्या है? बिल्कुल गलत बात है। भरत मुनि ने अपने ग्रंथ में कितने गुणों की चर्चा की है? दस गुणों की चर्चा की है। अगर हम तीन गुणों की बात करें तो देखिए ये किसने कही है? भरत मुनि के ठीक बाद जो भामा हुए हैं उन्होंने माना है कि काव्य में तीन ही गुण हैं और कौन कौन से हैं वो देखिए, माधुर्य, ओज तथा प्रसाद। ठीक है, तो ये भी सत्य है कि काव्य में तीन गुण माने जाते हैं, माधुर्य, ओज तथा प्रसाद, लेकिन भरत मुनि ने माने हैं दस। ठीक है, और अगर तीन गुणों की बात करें तो ये किसने माना है? ये भामा ने माना है। ठीक है, काव्य अलंकार में। आगे देखिए, गुण को चित्तवृत्ति का पर्याय भी माना जाता है, तो ये चीज़ भी क्या है? सही है। तो इसमें जो विकल्प नंबर दो है देखिए केवल वही गलत है, बाकी जो तीन इसमें कथन बताए गए हैं वो सत्य कथन है। क्लियर है? तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तेरह। तो यहाँ पर स्थापना और तर्क वाला एक प्रश्न रख दिया है। देखिए, कविता मूल रूप से जीवन की आलोचना है। तर्क है देखिए इसका, कविता का जीवन से गहरा संबंध होता है। तो ये वाले जो दोनों कथन है देखिए ये दोनों ही सही हैं। कविता मूल रूप से जीवन की आलोचना है, तो ये किसने कही थी बात? मैथ्यू अर्नोल्ड ने, है ना। या आपके जो प्रेमचंद ने भी इस तरीके की एक परिभाषा दी है कि काव्य क्या है? जीवन की आलोचना है। कविता मूलतः जीवन की आलोचना है, ये ड्राइडन ने कहा है। ठीक है, तो इनमें आपने कंफ्यूज नहीं होना है। तो सही बात है पहली वाली। दूसरी देखिए, कविता का जीवन से गहरा संबंध होता है, तो ये भी क्या है? करेक्ट है। तो दोनों इसमें सही उत्तर होंगे। आखिरी आज का प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह है। देखिए, सही क्रम में रखिए। तो ऐसे प्रश्नों के लिए भी आपको अब तैयार रहने की ज़रूरत है। आपके सबसे पहले देखिए यहाँ पर रचना है अलंकार सर्वस्व, है ना। सबसे पहले काव्य अलंकार दिया गया है, है ना। तो काव्य अलंकार किसकी है? भामा की है। और भामा का जो समय माना जाता है देखिए वो कब था? छठवीं शती। तो यहाँ पर छः हो गया। काव्य अलंकार सार संग्रह, तो ये किसकी रचना है? देखिए काव्य अलंकार सार संग्रह उद्भट की। तो उद्भट का समय क्या था? आठवीं शती। ठीक है। अलंकार सर्वस्व, तो अलंकार सर्वस्व के रचनाकार कौन हैं? रुय्यक हैं। और जो रुय्यक है देखिए उनका समय कब माना जाता है? विकल्प नंबर देखिए, रुय्यक का जो समय है ये है बारहवीं शती। ठीक है, अलंकार सर्वस्व। ठीक है, तो विकल्प नंबर एक ही इसका लगभग सही लग रहा है। आखिर में आपका अलंकार कौस्तुभ है, जिसके रचनाकार कौन है? विश्वेश्वर पंडित हैं, और ये आखिर में ही हुए हैं सबसे लास्ट में, अठारहवीं शती के आसपास। ठीक है, तो ये क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर माना जाएगा, विकल्प नंबर एक। तो ये थे आज के पंद्रह प्रश्न। आई होप आप सब लोगों को अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर मुझसे कोई भी प्रश्न गलत हुआ हो या फिर आपका कोई डाउट है तो आप बेझिझक कमेंट सेक्शन में जाकर कह सकते हैं। जो भी हमसे कमियां रही हैं हम कोशिश करेंगे कि उनमें फिर से सुधार करके आप लोगों तक बेहतर और सही जानकारी पहुंचाई जाए। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये प्रश्नोत्तरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।